लखीमपुर खीरी हिंसा में मारे गए किसानों को शीघ्र न्याय दिलाने में राज्य की योगी सरकार तथा केंद्र सरकार पूरी तरह विफल होने का आरोप लगाते हुए उत्तर प्रदेश में घटित इस घटना की आग अब महाराष्ट्र में भी सुलगने लगी है। सभी विरोधी पार्टियों ने उत्तर प्रदेश तथा मोदी सरकार को घेरने की रणनीति तैयार कर समूचे महाराष्ट्र बंद का आयोजन किया। आज सुबह से हकबस्तान स्थित कांग्रेस कार्यालय में पदाधिकारी तथा कार्यकर्ताओं की भीड़ जुटने लगी। शहर कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष पवन जायसवाल तथा nagpur जिला परिषद के भूतपूर्व उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे, जिला युवक कांग्रेस अध्यक्ष राहुल सिरिया, जिला परिषद सदस्य, पंचायत समिति सदस्य, नगर सेवक तथा कार्यकर्ता केंद्र सरकार पर किसान विरोधी तथा हिंसाचार को बढ़ावा देने का आरोप लगाते हुए सर्वप्रथम गांधी पुतले पर अहिंसा के पुजारी महात्मा गांधी के पुतले को माल्यार्पण कर शहर के गडकरी चौक, बाजार चौक, मड़की चौक, स्वर्गीय संग्राम सेनानी पिलाजी कारोकार चौक, होली चौक आदि का भ्रमण कर व्यापारी भाइयों ने बंद को दिए समर्थन में आभार व्यक्त किया। तो वहीं सावनेर थानेदार मारुति मोयक द्वारा किसी भी प्रकार की अप्रिय घटना से निपटने हेतु चप्पे चप्पे पर पुलिस बंदोबस्त की व्यवस्था करने से इस बंद से आम जनता को परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ा। वहीं शहर की अत्यावश्यक सेवाएं भी सुचारू रूप से जारी रही। वहीं देर दोपहर के बाद आंदोलनकारियों ने नरमी आने से व्यावसायिक प्रतिष्ठान खुलने लगे। बंद के इस आयोजन के सफलतार्थ पंचायत समिति सदस्य राहुल तिवारी, गोविंदा ठाकरे, नगर सेवक नीलेश पटेल, दीपक बसवार, शफीक सैयद, सुनील साफेकर, गोपाल घटी, युवक कांग्रेस अध्यक्ष राजेश खंगारे, पत्रकार तेज सिंह सावजी, दीपक कटारे, लक्ष्मीकांत देवटे, मनोहर घोड़से, डोमासाव सावजी, व्यापारी संघ के सचिव मनोज बसवार, राजेंद्र जिचकार, अल्पसंख्यक सेल के साजिद शेख, शमीम कुरैशी, दिलावर शेख, श्रीजय देशमुख, सरपंच सोनू राव साहेब, अशोक डवरे सहित कांग्रेस, राष्ट्रवादी कांग्रेस, युवक कांग्रेस, शिवसेना आदि के पदाधिकारी तथा कार्यकर्ता बड़ी संख्या में उपस्थित थे। आयोजन का संचालन राजेंद्र जिचकार ने तो आंदोलन में शामिल नागरिकों का आभार सावनेर कलमेश्वर विधानसभा क्षेत्र के युवक कांग्रेस अध्यक्ष राजेश खंगारे ने माना। BCN news के लिए सावनेर से किशोर ढुंडुले की रिपोर्ट।